एक कुंडली सौ समाधान, देश की हर ज्योतिषीय पद्धति के समावेश के साथ संपूर्ण, आकर्षक और सबसे सटीक astrosage बृहत कुंडली आज अभी लें, क्योंकि भविष्य में ही छिपे हैं जीवन के संकेत।
हर हर महादेव। आपने क्लिक किया है AstroSage, the number one in astrology. बताऊंगी आपको कैसा बीतेगा आपके लिए october का महीना और इस महीने में कौन-कौन से हो रहे हैं गोचर और ये गोचर आपके जीवन में क्या बदलाव लाने वाले हैं और इस बदलाव से आपके जीवन में कितनी खुशियां आने वाली है और अगर खुशियां नहीं हैं तो गम है, तो इसे आप दूर कैसे करेंगे, स्वास्थ्य कैसा रहेगा आपका, करियर में कितनी तरक्की मिलेगी, ये सारी बातें मैं आपको बताऊंगी। बस अब सुनिए आप अपना राशिफल आपकी राशि के लिए कैसा रहने वाला है ये october का महीना। चूंकि राहु केतु का गोचर हो रखा है, सितंबर में ही राहु केतु ने अपने राशि परिवर्तन किए हैं और इस महीने जो राशि परिवर्तन है वो शुक्र का है, बुध का है और सूर्य का है। इस राशि परिवर्तन से आपके भाव एक्टिव होंगे और इस भाव के एक्टिव होने से आपको तमाम फल मिलने वाले हैं। मीन राशि के जातक इमोशनल होते हैं आप और कई बार आपकी भावनाएं आपके लिए परेशानी का सबब बन जाती हैं, तो अपने इमोशंस पर ज़रा कंट्रोल रखिए क्योंकि इमोशनल होना बढ़िया है, इमोशनल फूल होना बहुत ख़तरनाक है। तो देखिए कि आपका कोई इस्तेमाल ना कर रहा हो, इस बात से आपको सतर्क रहना चाहिए। करियर के लिहाज से कैसा बीतेगा आपके लिए ये वक्त? राजनीति के कारण आप अपने कम आमदनी से परेशान रहेंगे और ये परेशानी क्यों होगी? क्योंकि आपके ऑफिस स्पेस में राजनीति चल रही होगी। आपके जीवन साथी की तरफ से आपको कुछ सलाह मिल सकती है। आप एक अच्छे मार्गदर्शक की तरह आपको आपका जीवन साथी राह दिखाता नजर आएगा। अगर आप कारोबार करते हैं तो आपको अपने व्यवहार में थोड़ी शालीनता लाने की जरूरत है। याद रखिए, आपका व्यवहार आपकी पहचान होती है। आप काम में मुनाफा कमाने के लिए कड़ी मेहनत कर सकते हैं। यदि आप साझेदारी में बिजनेस करते हैं तो इस महीने आपको बहुत ही सावधानी से चलने की जरूरत है। साझेदारी में बिजनेस इस महीने आपको धोखा दे जाएगा। फाइनेंस के लिहाज से कैसा बीतेगा ये वक्त? तो धनहानि हो सकती है आपको इस महीने। लेन देन के मामलों में थोड़ी सावधानी बरतनी चाहिए। यदि आप किसी से कर्ज ले रखा है आपने तो इस महीने ये कर्ज वापस मांग सकता है वो शख्स आपसे और आपको ये रकम चुकानी ही पड़ेगी। देखिए, किसी से विश्वासघात भी मत कीजिए और किसी पर आंख मूंद पर विश्वास भी मत कीजिए क्योंकि इसके घातक परिणाम आपको भुगतने पड़ सकते हैं। संचित धन आपका खर्च हो सकता है। ससुराल पक्ष से किसी रिश्तेदार की तरफ से आपको हो सकता है पैसों की मदद हो जाए। आपके आर्थिक हालात बहुत ज़्यादा तो नहीं बिगड़ते दिख रहे, लेकिन अगर आप बैलेंस बनाकर नहीं चलेंगे तो दिक्कत हो सकती है। हो सकता है कि आपको कुछ चीज़ें भी बेचनी पड़ जाएं। परिवार के लिहाज से कैसा बीतेगा ये वक्त? तो आपके घर में जितने लोग हैं उतने विचार हैं और कई बार एक दूसरे के विचार पसंद नहीं आते, तो व्यवहार में थोड़ा लचीलापन लाना ज़रूरी है। हालांकि इस महीने आप व्यवहार का लचीलापन गुस्से में बदलता हुआ महसूस कर सकते हैं। आपके जीवन साथी से आपकी बातें थोड़ी सी बुरी लग सकती हैं और वो आपसे नाराज़ हो सकता है। इस राशि के जातकों को अपने दोस्त के साथ ज़्यादा समय बिताना भारी पड़ सकता है। इस कारण आपके घर वाले परेशान हो सकते हैं और हो सकता है कि आपके माता-पिता के द्वारा आपको डांट भी पड़ जाए। इस वजह से घर में थोड़ा सा नकारात्मक असर दिख सकता है। शिक्षा के लिहाज से कैसा बीतेगा ये वक्त, तो आप किसी प्रिय मित्र से इस महीने झगड़ सकते हैं और इस कारण आपकी पढ़ाई में कमी भी आ सकती है, यानी कि आपका ध्यान बार-बार भटक सकता है। इस राशि के कुछ जातक इस महीने विदेश जाकर शिक्षा प्राप्त करने का अगर प्लान बना रहे हैं तो थोड़ा रुक जाइए, देश सुधर जाने दीजिए, दुनिया सुधर जाने दीजिए, पढ़ाई लिखाई कर लीजिएगा। उसके बाद फिलहाल आप घर पर रहकर पढ़ सकते हैं, वो ज़्यादा बढ़िया है। आप किसी स्कूल कॉलेज में दाखिला लेने का प्लान अगर कर रहे हैं तो सोच समझ कर लीजिएगा। लव लाइफ कैसे बीतेगी आपके लिए ये भी जान लीजिए। तो सप्तम भाव सक्रिय रहेगा, इस वजह से आपके वैवाहिक जीवन में तो अच्छे फल दिख रहे हैं और अपने पार्टनर की दिल की बातें जानने की कोशिश कीजिए, इससे आपके लव लाइफ में बहुत आसानियां हो जाएंगी और आपकी मैरिड लाइफ भी स्मूथ रहेगी। मीन राशि के जो जातक प्रेम में पड़े हैं उन्हें कुछ दिक्कतों का हो सकता है सामना करना पड़े। आपका प्रेमी आपसे दूर रह सकता है काम के सिलसिले में और इस वजह से आप इस महीने थोड़े से चिड़चिड़े दिख सकते हैं और ये चिड़चिड़ापन आपके पार्टनर को पसंद नहीं आएगा। किसी ऐसे शख्स से अपने प्रेम जीवन की बातें शेयर मत कीजिएगा जिसे आपका संगी पसंद नहीं करता हो। सेहत के लिहाज से कैसा बीतेगा ये वक्त, तो आप अगर आ, थोड़ी आपको ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है जिसकी वजह से आप इन्फेक्शन का शिकार हो सकते हैं, तो इन्फेक्शन ना हो इस वजह से थोड़ा अपने साफ सफाई पर ध्यान रखिए। नहाते वक्त आपको अच्छी तरीके से क्लीनिंग पर ध्यान रखना है और साथ ही साथ भविष्य और अतीत में जीने वाली जो आपकी इच्छा है उससे बाहर निकलिए और वर्तमान में जिए, क्योंकि ये ज़्यादा अहम होता है। क्योंकि आप वर्तमान संवारेंगे तो आपका भविष्य भी संवरता चला जाएगा। मीठा खाना छोड़िए, फिलहाल मीठा खाना आपको हानिकारक साबित हो सकता है आपके लिए। आप जब काम कर रहे हो अच्छी बात है, आराम भी कीजिए, पर्याप्त आराम करने की आपको ज़रूरत है। उपाय क्या कीजिए, तो मीन राशि के अगर आप हैं तो आपको ओम गण गणपतये नमः इस मंत्र का जाप करना है। एक हज़ार आठ बार आपको जाप करना है। अगर रोज कर सकते हैं तो बहुत अच्छी चीज़ है। तो जाना आपने कैसा बीतेगा आपके लिए october का ये महीना, इस महीने को और बेहतर बनाना है तो आपको मैंने उपाय भी बताए हैं, इन उपाय को कीजिए, पूरी श्रद्धा के साथ कीजिए, देखिए आपके जीवन में सकारात्मक परिवर्तन आएंगे जरूर। चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय लिखिए, अगली वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हैं ये भी लिखिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि लोग अपना भविष्य पहले ही जान पाएँ। ख्याल रखिए अपना, नमस्कार।